इसका नाम है कॉमेट के बारे में सारी चीज़े हम लोग बहुत डीटेल में डिसकस करेंगे आने वाले फूदर फ़ीजिओ में क्या प्लाइनिग होनी ची एक किस टॉपिक को पहले करें क्या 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 टॉपिक साथ लेने हैं क्या आपको चूज करने हैं जब अगर अपने अभी तक preparation नहीं है तो आने वाली जो कॉमेट की planning है पेपर को attempt करने की planning और पेपर में जो जो topics आपके रह गए हैं जो topics आपको पढ़ने हैं जो syllabus है आपका उसो किस तरीके से आपको cover करना है वो सारी planning में आप लोगों के साथ आने वाले वीडियो में share करूँगा सारी सारी सा आगे बढ़ते हैं और अब देखिए अब मैं आजाता हूं कि यहीं पता नहीं कि comment क्या चीज है ना तो comment के के बारे में अगर मैं बता दूँं आप लोगों को comment के basically Bangalore में जितने अगर आपको प्लेस्मेंट चाहिए तो उसके लिए हर साल कॉमेट के का एक्जामिनेशन होता है ठीक है तो मतलब कॉमेट के के जो भी बैंगलोर में जो भी अच्छे कॉलेजिस है और बहुत सारे काफी मतलब आप मांगे चलो 140-150 कॉलेजिस हैं इसके अंदर तो अगर वहां के आप मतलब बैंगलोर में या करनाटिका में आपको प्लेस्मेंट के लिए कोई कोई एंट्रेंस टेस्ट आप कहें तो है तो वो है कॉमेट के थोड़ा सा आगे बढ़िया तो इसकी इंपॉर्टन्स के बारे में आप लोगं को बता देता हूं कि भीजा दे पर मिलेगा बिल्कुल भी पैसे भी बहुत हैं अगर आपका प्लेस्मेंट नहीं भी हो रहा है तो वहां पे बहुत सारे ऐसे नहीं ऐसी कंपनीज है स्मॉल स्केल पे जहां पे आपको एक अच्छा खासा डिशन सामाउंट इनिशली आपको मिल जाएगा तो यह बात है तो ऊता दूरल क्योंकि 12 का जो सेयल बesian वी रिड्यूज हो चुका था है यह ऐप्रिल में नोडों ने नीकाल था कि ट्वेल तो उसके बहाफ पे क्या कि क्या कि चलis Latd पॉस्पिलिटी नहीं लगती है क्योंकि यही सेलेबस अब कॉमेट के वापिस रिलीज करेगा चौंकि बच्चों ने वैसे भी अब ऐसा तो है निकि एक्जाम कैंसल हो तो कॉमेट की कैंसल हो जाएगा ऐसा तो होने वाला नहीं है तो उनका जो नोटिफिकेशन है जो कि as the date for conductor of its UGT for admission and engineering courses कॉमेट के मेंब इस नोटिफिकेशन देट बारा एक दोजार एक किस a detailed calendar of event of the information brochure along with the eligibility criteria in the behalf has been hosted on the website of website प्याजाएगा तो हाँ मिल जाएगी subsequently it has learned that CBSC has reduced the syllabus with was interim adopted as it it is by Karnataka state PU public board VIDE it's circulated dated 21-20 देखो कुलमिला के बात यह है गाईज कि CBC ने syllabus घटा दिया था तीबेसी के syllabus घटाने के बाद उसमें जो टॉपिक उन्होंने हटा जिये हैं वो comment के ने इसमें डिलेट मैं आप लोंको बता दूँ क्या कई काडी हुआ है वो न हम पता द बता दूँ să infrared नीनिफोर्म चार्ज सिन इस परिकल शन्हल यह भाल्या देट इलेक्ट आ दिलीट यह स्ट is carbon resistor color code for carbon resistor series and parallel combination resistors ये delete हो गया है moving charge and magnetism में cyclotron आपका delete हो गया magnetism and matter में magnetic field intensity due to a magnetic dipole ये delete हो गया torque of a magnet dipole ये भी delete हो गया है para and die and ferromagnetic substance with example ये delete हो गया है electromagnet and factor affecting the strength permanent magnet ये delete हो गया electromagnetic induction में कुछ भी delete नहीं हुआ है तोड़ा सक तेजी से अपन देख लेते हैं alternative current power factor और water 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 current ये delete हो गया electromagnetic wave basic idea of displacement current ये delete हो गया है और ray optic में से reflection of light spherical mirror ये delete हो चुका है और ray optics में से scattering of light और बिलीट हो चुका है waves optic में से resolving power of microscope डिलीट हो चुका है हो चुका है तो अब आपको जो नहीं प्लानिंग करनी है वो ये जो डिलीट पॉशन है इनको छोड़ कर जो बचे हुए topic से उन पर आपको focus करना है इसी तरीके से chemistry का भी आपको दिखा दूँगा मैं left में solid state में से electrical properties and magnetic properties ये delete हो गया है solutions में से abnormal molar mass delete हो चुका है electrostatic chemistry में से galvanic cell, batteries, fuel cell and corrosion delete हो चुका है chemical kinetics temperature dependence of the rate of reaction delete हो चुका है corrosion theory of the chemical reaction delete हो चुका है surface chemistry में से catalyst and immersion ये delete हो चुका है d block f block का भी deleted portion है आपको left में दिखाई ही रहा हूं मैं तो ये सारे portion जो है आपके ये delete हो चुके हैं तो जिसमें से कुछ भी delete नहीं हो वो आपको पूरा का पूरा portion करना है और जिसमें से जो ये portion delete हो गए है ये आपको छोड़ देने हैं कुछ polymers की पूरी entire जो है यूनित delete हो चुके chemistry in everyday life का पूरा entire unit जो है वो delete तर दिया है mathematics की बात करो तो mathematics करो आपको left में सारी की सारी चीज़े दिखा रहा हूं कि क्या delete हुआ है क्या delete नहीं हुआ है इसकी pdf का link मैं आपको description में देरूँगा तो वहाँ से आप जाके download कर सकते हैं और अपनी जो preparation है वो इस according आप लोग शुरू कर सकते हैं बता दूँ वीडियो आने वाले फर्दस वीडियो में हम लोग प्रॉपर पुजियो कांसलिंग है वी एटी की हो गई और मनिपाल की हो गई और यह जो है कॉमेट किये कि पूरी कांसलिंग के दौरान में आप लोगों के साथ बना हुआ रहूंगा कुछ आपकी queries हैं you can let me know in the comment box आपको syllabus के regarding कुछ questions हैं वो आप मुस्से पूर सकते हैं आने वाले टाइम पे इस syllabus में किन topics को आप पहले करें वो और क्या topics आपको अभी उठाने हैं अगर आपकी प्रिवेशन अभी तक स्टार्ट नहीं कि यह कौन से topic तफ हैं उन सारी चीजों पर मैं discussion करूंगा तो यह एक exam preparatory type का वीडियो में आप लोगों के लिए बना दूंगा तो इससे आप लोगों को थोड़ी सी help हो जाएगी जो वीडियो होगा वह मैं previous year के जो students हैं और जो teachers हैं और जो मेरे friends हैं जो already comment के या जो बीटेक कर चुके हैं या और खुद के भी जो analysis है उसके बहाफ पर वीडियो होने वाला है तो गाइस ध्यान रखिए तब तक अपना और अपनों का और इस PDF को आप जरूर डाउनलोड तर लिए क्योंकि आने वाले टा बहुत ही महत्तकूंट समय था जो आपकर लिया हो खतम हुआ है अब रिजल्ट की और दीरे दीरे चीज़ें बढ़ने लगेंगे दर्स आल फॉम माई साइड माई नेम इस करन से चून स्टेश से स्टेबलिस्ट बाबाई गाइस जय हिंजय भारत और समझदारी से कौले च गड़ कीज़ेंगे